आज की ताजा खबर पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए दिल्ली को 13 फरवरी 1931 को भारत की राजदानी बनाया गया था हाला कि इसकी घोषना 12 दिसंबर 1911 को जोर्ज पंचम ने कर दी थी आखिरी मुगल बहादुर शाह जफर के बाद सन 1857 में कलकता देश की राजदानी हुआ करती थी लेकिन उसके बाद 1911 दिल्ली को भारत की राजदानी बनाया गया था माना जाता है कि 1450 सीसा पूर पांडवों ने दिल्ली को बसाया था 1020 में अंग्रेजों के शासनकाल में मुहम्मद गौरी और खेल जी का शासन दिल्ली पर रहा था दिल्ली को पांडवों की राजदानी इंद्रप्रस्थ के रूप में जानना जाता था माना जाता है कि दिल्ली को राजदानी बनाने का कारण ये था कि दिल्ली में बैट कर आसानी से शासन चलाया जा सकता है क्योंकि अंग्रेजों से पहले भी मुदलों ने भी यहीं से शासन चलाया था